प्रफ पड़ रही है तो यह देखिए यह पूरा गरम पानी है काफी गरम है पानी काफी बड़े बड़े खड़े हैं तो वाइक फस जाती है थोड़ी लेकिन चल रही है चलो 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 साइद लास्ट ही होगी मेरे ख्याल से यह ओ हो नहीं नहीं आगे जाने देते हैं को यह निचा डिक हो अ हुए दो निचा डिक है यह अ हुए अ है क्यों आर्ण को यह जो अ है यह आ यहार दोटै नहीं तुहर नीचा गाई थैक क्ड़िश़्ी आर यह तो बाइक वेड़ कही तो बड़ाए लग त्री ये संधी हो रखना आए है बस पकड़के रखना इसे में दूसरी साइल आता हूं कर वा रहा तो ये खिर अखितने मिट्टी निकारी थी निचे थे हाँ कला च बोटी फिरी ये विरु चोड़ दे छोड़ दे नाना कोई सीने ये लोग! तो बाइक गीर गए थी तो अब हम यहां पर पहुंच चुके हैं यह प्रोजेक्ट है यहां पर बिजली का तो यहां पर हम अपनी खड़ी करेंगे और यहां से जाएंगे हम पैदल ट्रैक तो यही है लास्ट पॉइंट यहीं पर पार्किंग है तो यहां पर लगाते हैं बाइक और यह देश्ये बाइक और यह समान तो अभी चलते हैं यहां से समान निकालते हैं और पैदल ट्रैक सुरू करते हैं तो अभी सावान उठा लिया है और सब रैडी है तो चलो तो अभी हम लोग चले हुए है रास्ते में और यह देखिया आगे यहां चालू है और काफी प्यारा रास्ता है और जंगल काफी गना जंगल भी है साथ में काफी आलत खराब हो रही है तो देखिये बर्फ और बारिश लगी हुई है इस पर्फ और Chinook चूपल काफी खराड़र हूए हुँ ऐसे तो यह देखिया नीचे बरफ पर बारिश लगी हुई है तो मॉसम देखिये काफी भीनक है और यहां पर हम आभी कि रुख रहे हैं झाल झाल तो देखिए बाल पूरे गीले और फोन भी पूरा गीला हो चुका है और व्लॉगिंग चल रही है तो दोस्तों प्लीज सब्सक्राइब कर देना यार इतनी ज़्यादा मेहनत लगती है वीडियो बनाने में ऐसे ट्रैक में तो आज बर्फ में होगी कैम्पिंग फुल आन मज और वीओ देखिए यहां से वाव उपर देखिए पूरी धुंद जमी हुई है से देखिए बर्फ वाव बर्फ में चाप्किंग तो अभी हम लोग पहुंच चुके हैं अपनी डेस्टिनेशन में और मैं अभी आप लोगों को दिखाता हूँ कि क्या वियू है यहां पर यह देखिए यह यहां पर दुवा उठ रहा है और यहां पर भी तो यह है गरम पानी और इधर देखिए पूरा चारों तरफ बरफ और साथ में बारिश लगी हुई है और इन पहाड़ों के उपर भी यहां पर है गरम पानी तो अभी हम वहां पर स्विम करेंगे तो ही आपको दिखाएंगे गरम गरम पानी के मज़ें ऐसी भरी ठंड में पहुंच गए हैं और यह फोटो सूट चालू हो चुका है तो यह देखिए यह पूरा गरम पानी है और यह धुवा जो ट्राई यह इसी गरम पानी से उट रहा है और यह वहां मंदिर के नीचे से पानी निकलता है तो यह यहां पर बना हुआ है नहाने के लिए छोटा सा और टेच करते हैं पानी को काफी गरम है पानी और बहुती ज़्यादा मज़ा आने वाला है आज यहाँ पर वहाँ पर है गरम पानी वहाँ से आ रहा है मंदिर के नीचे से तो वहाँ पर है गरम पानी और यहाँ पर है ठंडा पानी जो उपर सेनदी से आ रहा है बरफ का पानी तो अभी मैं पीने के लि तो अभी जा रहे हम लोग नहाने के लिए तो यहां पर कपड़े खोल के रखते हैं अंदर क्योंकि बारिश लगी हुई है तो कपड़े गीले हो जाएंगे तो बाइब हम लोग जा रहे हम नहाने के लिए तो यह देखिए दोस्तों यहां पर स्नोफॉल सुरू हो गया है वाँ कि तो अभी हम लोग बहां पर नहां रहे थे और अभी देखिए स्नोफॉल सुरू हो गया है कि देखिए तो आज की ट्रिप सबसे बेस्ट ट्रिप होने वाली है गरम पानी और साथ में बरफ और थोड़ी देर पहले बारिश हो रही थी और टोटल एडवेंचर हो गया इस राइड में हर चीज देख लिए बस धूप नहीं लगी है आज तो यह देखिए अभी खाना हमारा बन चुका है और यह देखिए हम लोग खाना खा रहे हैं अभी तो अभी खाना खाके सो जाएंगे और आप लोगों से मिलेंगे इस सुबह कर अीज और उन मिलेंगे खामार् से मिलेंगे हैंगे मिलेंगे बन के लगवेंगे हैं अजय को अभी खाई पाना है तो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स तो अभी सुबह हो भी है और अभी हम लोग फिर से जाएंगे वहां पर नहाने के लिए और यह देखिए यहां पर यह लगाया था हमने टेंट यहां पर अंदर ही लगा दिया था हमने टेंट हमने इसलिए लगाया क्योंकि यहां पर खिड़की नहीं है और दर्वाजा भी नहीं है तो यह देखिए दर्वाजा यह पड़ा हुआ है बाहर तो अभी हम लोग जा रहे हैं वापिस तो पीछे देखिए यह लोग भी रेडी है और बारिस लगी हुई है थोड़ी थ तुबा से बारिस नहीं थी लेकिन अभी जैसे हम चल पड़े घर की तरफ तो बारिस लग पड़ी है लेकिन अभी क्या कर सकते हैं अभी जाना ही पड़ेगा क्योंकि खाना भी नहीं है और टाइम भी बहुत हो गया है दस पजने वाले हैं शायद तो अभी निकलते हैं यह यहीं पर एंड कर देता हूं तो आप लोगों से मिलूंगा मैं अब नेक्स्ट वीडियो में तो तब तक के लिए वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि आप लोगों को ऐसी ही वीडियो देखने को मिलती रहे